हेलो गाइस, सो कैसे हैं आप लोग? I hope काफ़ी अच्छे होंगे। सो आज की जो मैं लेटेस्ट जो जॉब लेके आया हूँ वो आपके लिए काफ़ी स्पेशल रहने वाली है, क्योंकि ये काफ़ी स्पेशल कंपनी विप्रो की तरफ से आप लोग के लिए रिक्रूटमेंट आई है। तो हर एक कैंडिडेट का सपना होता है कि जैसे आप लोग की टीसीएस है, विप्रो है, इन्फोसिस है, इस तरह की ड्रीम कंपनी में ज्वाइन कर पाए। तो यहाँ पे आप लोगों के लिए सबसे अच्छी बात यह भी रहने वाली है कि यहाँ पे आप लोगों को एक साल का वर्क फ्रॉम होम मिलने वाला है, तो आपको कहीं पर भी जाने की, रिलोकेट होने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक साल के बाद कंपनी आपको जो आपके घर के आसपास उसकी साइट होगी वहां पे आप लोगों को बुलाएगी। अब जैसे कि आप लोगों को पता है कि जितनी भी कंपनी है, चाहे आपकी डिलॉइट है, एसेंचर है, टीसीएस है, विप्रो है, तो जब भी अपने एम्प्लॉय को वर्क फ्रॉम होम जो प्रोवाइड कराते हैं तो उसी के साथ में लैपटॉप, वाईफाई, पूरा का पूरा जो वर्क फ्रॉम होम सेटअप है वो कंपनी आपको खुद से प्रोवाइड कराएगी। आपको कुछ भी चीज खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसी के साथ में कंपनी आप लोगों को, जैसे यहाँ पे आप लोगों का सिलेक्शन होगा, ज्वाइनिंग बोनस 75,000 यानी पिछहत्तर हजार रुपए आप लोगों को ज्वाइनिंग, ज्वाइनिंग बोनस देगी। सैलरी आपकी हर महीने वो आपकी अल-, अलग से आती रहेगी। अब यहाँ पे आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो बहुत ही आसान रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने कोई भी इंटरव्यू नहीं रखा गया। बहुत सारे कैंडिडेट्स का जो है, अ, मतलब दिक्कत यही रहती है कि जी हम अच्छे तरीके से इंटरव्यू को फेस नहीं कर पाते, एक अलग सा डर रहता है। तो यहाँ पे आप लोगों का बिल्कुल सॉर्ट आउट हो चुका है, यहाँ पे आपको कोई भी इंटरव्यू नहीं देना है। जैसे आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को कंप्लीट करोगे उसके बाद आ, आपका जो एक असेसमेंट टेस्ट होगा। उस असेसमेंट टेस्ट में क्या-क्या चीज़ आएंगी वो आगे मैं आप जब आपको स्क्रीन पे लेके चलूंगा तब वहाँ पे ये सारी चीज़ें आपके साथ डिस्कस करेंगे। और उसके बाद यहाँ पे आप लोग का एक ग्रुप डिस्कशन होगा। अगर आप ग्रुप डिस्कशन भी क्लियर कर, कर लेते हैं देन यहाँ पे आप लोग का सिलेक्शन हो जाएगा। अब यहाँ पे के, मतलब क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, तो यहाँ पे अलग-अलग डोमेन में इन्होंने रिक्रूटमेंट निकाली है। सबसे पहली जो रिक्रूटमेंट है, अगर आप लोग टेंथ के बाद आपने आईटीआई, डिप्लोमा, पॉलिटेक्निक कुछ किया हुआ है तो उनके लिए रिक्रूटमेंट है, आप उस पर अप्लाई कर सकते हैं। फिर दूसरी जो रिक्रूटमेंट है वो ग्रेजुएट जो कैंडिडेट है उनके लिए है। और तीसरी यहाँ पे ग्रेजुएट में भी बीसीए, बीएससी, बीटेक वालों के लिए अलग-अलग से रिक्रूटमेंट आई है। तो बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे ये है कि टेंथ और ट्वेल्थ में आप लोगों के फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और आपने टेंथ ट्वेल्थ चाहे ओपन स्कूल से भी की हुई है तब भी कोई आप लोगों की दिक्कत नहीं रहेगी। तो यहाँ पे हम बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे कि यहाँ पे आप लोगों का एग्जामिनेशन कैसे होगा, क्या-क्या डोमेन में क्या-क्या चीजें चाहिए, वो सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। तो थोड़ा सा मैं भी आपको स्क्रीन पे लेके चलता हूं ताकि और अच्छे से चीजों के बारे में आपको बता पाऊं, समझा पाऊं कैसे आपकी कंपनी है, क्या आपकी जॉब प्रोफाइल रहेगी, कैसे आप लोगों को काम करना है और क्या-क्या आपसे टेस्ट में पूछा जाएगा। तो जो मैंने आपको लिंक दिया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, हालांकि मैंने इसमें अलग-अलग लिंक दिए है तो आप लोग अपने अकॉर्डिंग जिस पे भी अप्लाई करना चाहते हो उस पर अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमारी जो रिक्रूटमेंट है वो है डब्ल्यू I L P दो हज़ार तेईस, यानी विल्प कहते हैं इसे, वर्क इंटीग्रेटेड लर्निंग प्रोग्राम 2023। तो ये किन कैंडिडेट्स के लिए है? जिन्होंने 2023 में बीसीए या बीएससी कंप्लीट किए या उससे पहले की है, वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप लोगों का मेंशन किया गया है।
टेंथ आपकी पास होनी चाहिए, ट्वेल्थ आपकी पास होनी चाहिए, यानी टेंथ और ट्वेल्थ में परसेंटेज का कोई क्राइटेरिया नहीं है, बस आपके पास होने चाहिए। ग्रेजुएशन में आप लोगों के सिक्सटी परसेंट या सिक्स सीजीपीए आप लोगों के होने चाहिए। ईयर ऑफ पासिंग 2021, 22 और 23, यानी तीन साल तक के अगर आपने 2021 में पास करी है या 2022 में, 2023 में, तो तीनों तरह के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप लोग की ग्रेजुएशन की डिग्री में क्या होना चाहिए, या तो आपने बीसीए किया हो या आपने बीएससी किया हो। बीएससी में भी आपने बीएससी कंप्यूटर साइंस से, information technology, mathematics, statistics, electronics या फिजिक्स किसी से भी किया हुआ है तो आप लोग एलिजिबल है। इसके अलावा इन्होंने कहा है कि अगर आप लोगों ने टेंथ ट्वेल्थ डिस्टेंस लर्निंग से या ओपन स्कूल से किया हुआ है तब भी आप लोग यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। ये सारी चीजें आप लोग पढ़ सकते हैं। फिर इसके बाद यहाँ पे आपका स्टाइपेंड डिटेल है कि यहाँ पे आप लोगों को क्या क्या चीजें रहेगी। तो इन्होंने कहा है कि यहाँ पे हम आप लोगों को, जैसे आपने ग्रेजुएशन तो अपनी कंप्लीट कर लिया, तो हम आपको एमटेक भी कराएंगे और साथ में आप लोगों को सैलरी भी देंगे। तो यहाँ पे इन्होंने कहा है कि फर्स्ट ईयर में you will receive a stipend of fifteen thousand plus four eighty eight, यानी टोटल पंद्रह हजार चार सौ अठासी रुपये मिलेंगे। प्लस यहाँ पे लिखा हुआ है joining bonus of seventy five thousand along with the first month stipend. तो पिछहत्तर हजार प्लस पंद्रह हजार चार सौ अठासी रुपये फर्स्ट मंथ की जो सैलरी उसके साथ ऐड ऑन होके मिलेगा। फिर सेकंड ईयर में आपकी सत्रह हजार, थर्ड ईयर में उन्नीस हजार और फोर्थ ईयर में यहाँ पे आपकी तेईस हजार, ठीक है। तो यहाँ पे ये आप लोगों को ग्रेजुएशन मतलब फ्री में एमटेक कराएंगे और उसके साथ सैलरी भी देंगे। फिर यहाँ पे आप लोगों की सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, every eligible candidate must go through below online assessment detail appended for the your reference. तो यहाँ पे एक चीज ध्यान रखना, अब आप कहोगे कि यहाँ तो बहुत कम सैलरी है, ये सब चीजें, तो एक साल तो आप लोगों का घर से ही काम रहेगा। उसके बाद जब आप यहाँ पे अपना पीरियड कंप्लीट कर लोगे, एमटेक कंप्लीट कर लोगे, इंटर्नशिप भी आपकी ये कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद मिनिमम जो पैकेज है, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ one time joining bonus seventy five thousand. अब यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करोगे तो इन्होंने कहा है कि यहाँ पे आप लोगों की जो प्रोफाइल है, यानी चार साल के बाद post the completion of the programme designation will be senior project engineer, senior project engineer का आपको डेजिग्नेशन मिलेगी। और यहाँ पे आप लोगों का जो मिनिमम पैकेज है वो छह लाख का रहेगा। फिर यहाँ पे इसके साथ अदर बेनिफिट्स है, MTech degree fully sponsored by Wipro, आप लोगों को एमटेक की डिग्री मिलेगी। इसी के साथ चौदह लाख का लाइफ इंश्योरेंस दे रहे हैं, बारह लाख का पर्सनल एक्सीडेंट कवर इंश्योरेंस, और यहाँ पे भी बहुत सारी चीजें हैं। जैसे यहाँ पे आप लोग जैसे अपना एक साल कंप्लीट कर लोगे तो एक एक लाख से डेढ़ लाख रुपए आपके परफॉर्मेंस के बेस पे बोनस मिलेगा। सेकंड ईयर में आप लोगों को एक लाख से डेढ़ लाख और थर्ड ईयर में भी एक लाख से डेढ़ लाख, ये परफॉर्मेंस बेस्ड है। फिर उसके बाद यहाँ पे आप लोगों का ट्रेनिंग एग्रीमेंट है, तो यहाँ पे आप लोगों को साठ महीने का ट्रेनिंग एग्रीमेंट करना पड़ेगा कि मतलब हम जो है पाँच साल तक आप लोग के साथ काम करेंगे। इन केस अगर आप लोग वो मतलब एग्रीमेंट तोड़ते तो आपको जो बोनस दिया जाता है पचहत्तर हजार, वो आपको वापस करना होता है और इसमें ऐसा कुछ नहीं है। फिर यहाँ पे आप लोगों की सिलेक्शन प्रोसेस है, क्या क्या आप लोग का रहेगा। तो यहाँ पे आप लोगों का एक ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट होगा जो कि अस्सी मिनट का रहेगा। इसमें आप लोगों का aptitude test, verbal, analytical, quantitative, तो ये तीनों मतलब डिपार्टमेंट आएंगे, बीस बीस क्वेश्चन आएंगे बीस बीस मिनट के लिए। रिटर्न कम्युनिकेशन टेस्ट आएगा बीस मिनट के लिए।
Upon selection in the online assessment candidate will be required to go through business discussion round. उसके बाद आप लोगों का ग्रुप डिस्कशन होगा, अगर आप लोग उसे क्लियर कर लेते then यहाँ पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। इतनी प्रोसेस आप लोगों की रहेगी। तो यहाँ पे आप लोगों को अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई नाउ का ऑप्शन है, अप्लाई नाउ पे क्लिक करोगे। अब जैसे ही आप लोग अप्लाई नाउ पे क्लिक करोगे तो इस तरह का रजिस्ट्रेशन फॉर्म आप लोगों का ओपन होगा। यहाँ पे Wipro work integrated learning programme लिखा हुआ है, तो पैन इंडिया यानी पूरे भारत का कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन डेडलाइन इसकी 15 अगस्त 2023 रात के 12 बजे तक है। फिर यहाँ पे इन्होंने सीटीसी वगैरह सारी चीज़ें बताई हुई है, वो मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिया। फिर यहाँ पे आपका एडिशनल बोनस लिखा हुआ है, ज्वाइनिंग बोनस पिछहत्तर हज़ार रुपये आप लोगों को यहाँ पे मिलेंगे। फिर जॉब डिस्क्रिप्शन ये सारी चीज़ें बताई हुई है। फिर नीचे आपका अप्लाई नाउ का ऑप्शन है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पे अप्लाई नाउ पे क्लिक करोगे तो फिर यहाँ पे आप लोग को अपने ईमेल आईडी डालना है, उसके बाद नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आप लोग का पूरा प्रोफाइल ओपन होगा, जिसे आप लोग को भरना है नाम, फादर नेम, मदर नेम, आपके जो है एजुकेशन बैकग्राउंड किस जगह से है, फोन नंबर, ये सारी चीज़ें और पूरी प्रोफाइल बना के तब आप लोग यहाँ पे सबमिट करोगे। उसके बाद आप लोग का एक ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट होगा। तो ये तो थी हमारी पहली प्रोफाइल। अगर हम यहाँ पे दूसरी प्रोफाइल के बारे में बात करें तो ये जो है, अगर आप लोगों ने डिप्लोमा किया है, चाहे आपने आईटीआई किया है या पॉलिटेक्निक किया है या और कोई डिप्लोमा किया हुआ है, तो आप लोगों के लिए यहाँ पे आपका जो प्रोग्राम है उसका नाम रहने वाला है सिम, जिसे बोलते हैं school of IT infrastructure management 2023। तो इसकी जो एप्लीकेशन डेडलाइन है वो इकतीस हज़ार दो हज़ार तेईस तक है। तो यहाँ पे आपको जो मतलब आ, सबसे पहली बात कि यहाँ पे आप लोगों का जो बैकग्राउंड है डिप्लोमा से रिलेटेड तो कंप्यूटर साइंस, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इन सभी चीज़ों से होना चाहिए। तो यहाँ पे आपकी ये सारी चीज़ें बताई हुई है। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पे शो मोर पे आप लोग क्लिक करोगे तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे मैं बता देता हूँ। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में इन्होंने टेंथ ट्वेल्थ में फिफ्टी परसेंट और डिप्लोमा में साठ परसेंट मांगे हैं। दो हज़ार इक्कीस बाईस तेईस के आप लोग पास होने चाहिए। फिर यहाँ पे इन्होंने डोमेन बताया कि किस डोमेन में आप लोग का डिप्लोमा होना चाहिए। फिर अदर क्राइटेरिया, इसे आप लोग यहाँ पे अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं। फिर इन्होंने कहा है कि आप लोगों की जो एज है वो अट्ठारह साल होनी चाहिए on the time of on boarding. और फिर यहाँ पे आप लोगों की सैलरी लिखी हुई है कि फर्स्ट ईयर में हम आप लोगों को बारह हज़ार चार सौ रुपये महीना सैलरी देंगे, सेकंड ईयर में पंद्रह हज़ार चार सौ अठासी, थर्ड ईयर में सत्रह हज़ार पाँच सौ तिरपन और फोर्थ ईयर में उन्नीस हज़ार छः सौ अट्ठारह रुपये। और उसके बाद यहाँ पे आप लोगों का जो अप्रोक्सीमेट पैकेज है वो साढ़े चार लाख पर एनम का रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे भी आप लोग जैसे मैंने अप्लाई का ऑप्शन बताया था, यहाँ पे आप लोग अप्लाई नाउ पे क्लिक करोगे, अपना ईमेल आईडी डालोगे, उसके बाद प्रोफाइल पे अप्लाई कर दोगे। तो इन दोनों प्रोफाइल पे तो आप लोग ऐसे अप्लाई कर सकते हैं। अब थर्ड जो प्रोफाइल है वो हमारी वो है इलाइट नेशनल टैलेंट हंट। तो यहाँ पे अगर आप लोगों की ग्रेजुएशन में बीटेक आपने किया हुआ है, ठीक है, बीटेक है या आपने जो है बीई किया हुआ है, तो आप लोग यहाँ पे एलिजिबल है। अगर आप लोगों ने इंटीग्रेटेड प्रोग्राम किया हुआ है जैसे बी बीटेक के साथ एमबीए एमटेक, तब भी आप लोग यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। फिर यहाँ पे ईयर ऑफ पासिंग 2023 आप लोग होने चाहिए, सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए और टेंथ और ट्वेल्थ में भी सिक्सटी परसेंट आपके आने चाहिए। तो ये सब चीजें आप लोग की बताई गई है। डेजिग्नेशन यहाँ पे आप लोगों की प्रोजेक्ट इंजीनियर की रहेगी। कॉम्पनसेशन ज्वाइनिंग बोनस यहाँ पे आप लोगों को तीन लाख पचास हजार रुपए दिया जाएगा। ठीक है, पीरियडिक परफॉर्मेंस बोनसेस यहाँ पे शुरू के छह महीने में पच्चीस हजार रुपये महीना सैलरी रहेगी, फिर अट्ठारह महीने में पच्चीस से पचहत्तर हजार के बीच में रहेगी, चौबीस महीने में पचास हजार से एक लाख रहेगी और छत्तीस महीने में दो लाख से लेकर ढाई लाख तक आप लोगों को मिलेगा। इस तरीके से इन्होंने कॉम्पनसेशन डिवाइड किया हुआ है।
उसके बाद यहाँ पे your journey begin, joining bonus, ये सब चीजें आप लोग यहाँ पे पूरा देख सकते हैं। अप्लाई प्रोसेस क्या क्या रहेगी, सबसे पहले आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट आप लोग दोगे, उसके बाद यहाँ पे भी आप लोगों का ग्रुप डिस्कशन होगा और उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को ऑफर लेटर जनरेट करके दे दिया जाएगा। तो ये सारी चीजें आप लोगों की रहेगी। तो वही जो बाकी प्रोफाइल थी उनकी अभी एप्लीकेशन फॉर्म आ, आ चुके हैं, तो वहां पे आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके 2-3 दिन में आ जाएंगे तो तब यहाँ पे आप लोगों का अप्लाई का ऑप्शन भी आ जाएगा। अभी यहाँ पे आप लोगों का शो नहीं हो रहा है तो वो तब आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाओगे। तो इन सभी के जो लिंक है वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहां पे क्लिक करके आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोगों को कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी प्रॉब्लम है, कुछ भी इशू है, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। सो, जो लोग इस चैनल पे नहीं आए हैं वो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं रोजाना 3 से 4 न्यू जॉब अपडेट्स लेके आता हूं that can be helpful in your career growth. And last में बस इतना ही कहना चाहूंगा कि चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है एंड शेयर करना है। So thanks for watching this video, thank you.